नौरत्न कीचन में आपका स्वागत है मैं रिना गुपता आज मैं आपको कच्छे आम का मीठा अचार बना के बताएंगी देखिए कच्छा आम का गुड़ के साथ बना हुआ मीठा अचार है इसको रोटी के साथ थाय जाता है और यह खाने में बहुत टेस्टी लगता है तो चलिए आगे बताते हैं कैसे बनेगा हुआ देखिए अमको इस तरह से कच्छा आम लेना है आपको छील के और इस तरह से इसका पीस बना लेना है थो चोटे चोटे लंबा अब जैसा चाहे वो इसा पीस बना सकते है कोई unity कि आयसा ही बनाना यह इसका इस्ट्रə से छील के काटके पीस बना लेना है ल aisusकी बाद इसमें क्या सामगरी लगेगा देखिए इसमें लगेगा गुड़ यह गुड़ है इसमें गुड़ लगेगा और यह मिर्चा आठ दस मिर्चा है इसमें और यह रिफाइन तेल और हल्दी सोफ जीरा और नमत और यह हींग इतना शामगरी से इसको हम बनाएं चलिए अब गैस ओन क्या करते हैं अब कड़ाही मेरा गरम है इसमें रिफाइन डालेंगे एक कटोरी रिफाइन था जिसमें हम इतना आदा डालेंगे आदा से थोड़े जाते हैं अब यह गरम हो जाएगा तब इसमें जीरा डालेंगे और शॉब डालेंगे मेर्चा को तोड़ लेते हैं इस तरह से दो दो टुपड़ा कर लेना है बहुत दिन से हम वीडियो नहीं बना पाएं काया कि मेरे रिलेटिव लोग फड़ा बिमार थे तो वीडियो बनाने में हमको अच्छा नहीं लग राता हैं तो इसलिए बहुत दिन से कोई वीडियो नहीं बन पाया देखे गरम होगा तो इसमें जीरा डालेंगे थोड़ हल्का और गरम देखे इसमें एक चमच जीरा है इसको डाल देते हैं और एक चमच जीरा पाया डाल देते हैं और यह मीच्चा एसको पहर डाल देते हैं नहीं डाल देते हैं पड़ां और अग डाल देते हैं इसमें नमग राव देते हैं इतना आम में बर्गर की बर्गर की बर्गर देते हैं यह सेंदा नमग है यह आम मीथा आम तार चाग जब भी बनाई है तो ज्यादा खट्टा नहीं होना जिए जो मीथा खट्टा आम होते हैं इसी का चाग सीच होता है ज्यादा खट्टा होता है तो इसमें गूर ज्यादा लगता है और खट्टा मीथा रहता है तो इसमें परक्ताम गूर लगता है इसको काक्मी के पहले धो लेना है काक्मी के बाद आम को धोना नहीं है काक्मी के पहले धो के छील लेना है यह 1 kg से थाड़ा ज्यादा आम है और इसमें 1.5 kg गूर है अब जैसा ग्रेग बनाना चाज़ते हैं अगर ग्रेवी सुखा रखने दालें जादा ग्रेवी बनाने साटे में जादा ग्रेवी देगा है काथ नमें इसादमा घूल दालें उसको में भूल देगे इसको 2-3 मिनेट इसको भून लेना है, 2 मिनेट के बाद इसको भून लिया है, इतना देर भूनना है कि खलगी खड़ा भूना जाए, सल्दी कच्चा में रहना चाहिए, सल्दी गून जाए है, उसके बाद इसमें गूर्ड डाल लेके में, यह जेट किलो गूर्ड है, और आम एक किलो से उपर है, अब इसको तब तक गूनेंगे, जब तक गूर्ड अच्छा से पिखल न जाए, यह बिना पानी का है, इसको दिरे-दिरे, इसको गैस फ्लें चलो कर देना है, और दिरे-दिरे इसको पिखलने देना है, देखें, अवे गूर्ड पुरा पिखल गया है, इसको बीच-बीच में ऐसे चलाए, आते रहना, इसको छोड़ना नहीं है, यह तो जलने, मीचे जलने का डर होता है, और इसको गूर्ड डालने के बाद, फ्लेम इदम स्लो फ्लेम में बनाना है, और जब भी आप यह मीठा चार बना रहे हैं, तो कोशिस किजिए कि गूर्ड का ही बनाए, क्योंकि चीनी से बह बूट साने कोई फैदा नहीं है, और गूड का बनाएंगे तो फैदा ही फैदा है, गूड से खूं साफ होता है, इसको फीमारी ठीख होता है, गूड से खासी ठीख होता है, अब यह थंडा हो जाएगा तो इसको सुखा डबा में डाल के रखना है अब ही इसको ढखना नहीं है जब तक गरम है इसको ढखना नहीं है अब मिलेंगे दूसरे वीडियो में बाइब बाइब आए